गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया। अब आज हम लेकर आए हैं आपके लिए रेलवे के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि रेलवे के आने वाले सारे एग्जाम जैसे कि NTPC, Group D सारे के लिए लाभदायक हैं। इसके अलावा साथ ही अगर आप कोई भी वनडे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उसमें उस सारे एग्जाम्स के लिए जिसमें भी gk gs का पोर्शन है उस सारे एग्जाम्स के लिए ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर अभी ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि आपके लाइक से ही हमें कुछ मोटिवेशन मिलेगा। चलिए तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की ओर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य कौन है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जो राज्य है वो है केरल। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए केरल में लिंगानुपात है दस सौ चौरासी। अगर केरल के बाद लिंगानुपात दूसरे नंबर पे पूछा जाएगा तब हो जाएगा तमिलनाडु, और अगर तीसरे नंबर पर पूछा जाएगा तब हो जाएगा आंध्र प्रदेश, और अगर न्यूनतम लिंगानुपात पूछा जाएगा तब हो जाएगा हरियाणा। 2011 के जनगणना के अनुसार न्यूनतम लिंगानुपात जो है वो हरियाणा में है। और साथ ही साथ अगर सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य अगर आपसे पूछ देगा कि सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन है तब हो जाएगा उसका आंसर बिहार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। जीएसटी पंजीकरण संख्या में कुल कितने डिजिट होते हैं? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी 15। अब देखिए ये जो जीएसटी है वो इंडिया में लागू कब हुआ था? इंडिया में लागू हुआ था 1 जुलाई 2017 को। और इंडिया में जो जीएसटी है वो कनाडा मॉडल पे बेस्ड है। और भारत जीएसटी लागू करने वाला एक सौ इकसठवां देश है। एक सौ इकसठवां देश है भारत जीएसटी लागू करने वाला। भारत में सबसे पहले जीएसटी असम में लागू हुआ था और सबसे लास्ट में जीएसटी जम्मू एंड कश्मीर में लागू हुआ था। जीएसटी का जो है, जीएसटी परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो हमारे वित्त मंत्री होते हैं। और भारत में जीएसटी लागू करने का जो सुझाव दिया था, कभी-कभी ये भी क्वेश्चन आता है कि भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव किसने दिया था, तो वो जो सुझाव था वो था विजय केलकर समिति का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना का शुभारंभ कब हुआ था? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए 12 सितंबर 2019। अब देखिए अगर प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना की शुभारंभ की बात करते हैं तो इसको नरेंद्र मोदी ने शुभारंभ किया था कहाँ से? रांची झारखंड से।
रांची झारखंड से। इसमें होता क्या है, इसमें कोई भी छोटे और सीमांत किसान जिनको है उनको 60 वर्ष की आयु पूरी हो जाने पर तीन हजार रुपया प्रति माह की दर से पेंशन दिया जाएगा। इस योजना का कुल बजट था दस हजार करोड़ रुपया, दस हजार करोड़ रुपया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। दीक्षा पोर्टल निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B, Diksha portal जो संबंधित है वो है शिक्षक को ट्रेनिंग देने से। इसकी शुरुआत की गई थी पाँच सितंबर 2017 को और इसकी शुरुआत जो की थी वो एचआरडी मिनिस्ट्री ने किया था, यानी मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा इसका शुभारंभ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, जो कि है क्वेश्चन नंबर फाइव, विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है तेईस मार्च को, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी ट्वेंटी थ्री मार्च। अब अगर सात अप्रैल की बात करते हैं तो सात अप्रैल को क्या मनाया जाता है? सात अप्रैल को मनाया जाता है विश्व स्वास्थ्य दिवस, विश्व स्वास्थ्य दिवस। अगर इक्कीस सितंबर की बात करते हैं तो इक्कीस सितंबर को मनाया जाता है विश्व शांति दिवस। और अगर चौदह अप्रैल की बात करते हैं तो चौदह अप्रैल को मनाया जाता है अंबेडकर जयंती। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 2020 को किस वर्ष के रूप में घोषित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पौधे के स्वास्थ्य हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। अब देखिए अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष भी यूएन घोषित किया था, लेकिन कब किया था? 2018 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष की तरफ घोषित किया गया था। शांति एवं विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष कब घोषित किया गया है? 2021 को घोषित किया गया है। और देसी भाषाओं का वर्ष 2019 को किया गया है। और ये जो पौधे का स्वास्थ्य है ये 2020 को किया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। विश्व भविष्य ऊर्जा सम्मेलन 2020 कहाँ हुआ है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, Abu Dhabi. Abu Dhabi है कहाँ? यूएई में। और ये हुआ कब था? जनवरी 2020 में ये सम्मेलन हुआ है। ठीक है, अगर बात करते हैं हम यहीं पे नई दिल्ली की, तो नई, नई दिल्ली में सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया था। सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस नई दिल्ली में मनाया गया था। अगर हम ढाका बांग्लादेश की बात करते हैं तो G M F, G M F F का आयोजन ढाका बांग्लादेश में हुआ था, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, जी एम एफ एफ क्या है? एक फिल्म समारोह है। और उसके बाद अगर ब्राजील की बात करते हैं तो ग्यारहवां ब्रिक्स सम्मेलन जो हुआ था नवंबर 2019 में, वो भी ब्राजील में हुआ था। ब्राजील का एक शहर है ब्रासीलिया, वहीं क्या हुआ था, ग्यारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा question number eight. Eight question number हमारा कह रहा है कि रूपाश्री योजना किससे संबंधित है, किस राज्य से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी पश्चिम बंगाल। देखिए अगर हम आसाम की बात करते हैं तो आसाम में कौन कौन सी योजना स्टार्ट हो गया है? आसाम में है, आसाम में है अरुणोदय स्वर्ण योजना, अभिनंदन योजना, और एक और है कैशलेस स्वास्थ्य योजना, कैशलेस स्वास्थ्य योजना। ये तीनों योजना कहाँ आरंभ हुआ था? असम में आरंभ हुआ है। अगर हम हरियाणा की बात करते हैं तो हरियाणा में एक योजना आरंभ हुआ है, मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना, और एक और इसके साथ ही साथ हुआ है आपकी बेटी हमारी बेटी योजना, आपकी बेटी हमारी बेटी योजना। ये दोनों योजना हरियाणा से संबंधित है। अगर बात करते हैं सिक्किम की, तो सिक्किम का भी एक योजना बहुत ज़्यादा फेमस है और बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, जो कि है एक परिवार एक नौकरी, एक परिवार एक नौकरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, सबका साथ सबका विकास पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, Vijay Pratap Singh. अगर पारो आनंद की बात करें तो इनकी भी एक बुक है जो काफ़ी ज़्यादा फेमस है, जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, वो है बीइंग गांधी। बीइंग गांधी पुस्तक के लेखक कौन है? तो पारो आनंद। मनमोहन सिंह का भी एक बुक है चेंजिंग इंडिया, चेंजिंग इंडिया पुस्तक के लेखक है मनमोहन सिंह। मिशेल ओबामा जो कि बराक ओबामा की पत्नी है, इनकी फिल्म है, इनकी एक बुक है बिकमिंग, बिकमिंग। तो अगर विजय प्रताप सिंह, सबका साथ सबका विकास, Paro Anand, being Gandhi, Manmohan Singh changing India और मिशेल ओबामा बिकमिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन भार तोलन से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, Karnam Malleswari. अगर बजर ये और थी कहाँ की, कभी-कभी स्टेट भी पूछ लिया जाता है, तो ये थी आंध्र प्रदेश। अगर बजरंग पुनिया की बात करते हैं तो बजरंग पुनिया क्या है, पहलवानी से रिलेटेड है और ये है कहाँ की, हरियाणा के हैं। अगर जीतू राय की बात करते हैं तो जीतू राय शूटर हैं और यूपी से बिलोंग करते हैं। दीपा कर्माकर की अगर हम बात करते हैं तो दीपा कर्माकर जिम्नास्टिक हैं और त्रिपुरा से बिलोंग करती हैं। कहाँ से? त्रिपुरा से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा question number eleven. Question number eleven है, ग्लोबल सोशल मोबिलिटी सूचकांक 2020 में भारत का स्थान कितना है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी 76। ठीक है, ये जो ग्लोबल सोशल मोबिलिटी सूचकांक है इसको जारी कौन करता है? इसको जारी करता है World Economic Forum. World Economic Forum यानी विश्व आर्थिक मंच जारी करता है इसको। और इसमें पहला स्थान कौन है, मतलब टॉप पे कौन है? तो टॉप पे है डेनमार्क। देखिए आपको कोई भी जो सूचकांक है उसमें तीन ही चीज याद करना होगा, टॉप पे कौन पोजीशन है, जारी कौन करता है और भारत का उसमें कित कौन सा स्थान है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी न्यूयॉर्क में स्थित है। अब देखिए संयुक्त राष्ट्र बाल कोष की अगर बात कर लें, मतलब कि अगर यूनिसेफ, यूनिसेफ की बात कर लें तो इस कब इस्टेब्लिश्ड हुआ था? 1946 में इस्टेब्लिश्ड हुआ था और अभी एट प्रेजेंट में इसके मेंबर कंट्री एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे कंट्री जो हैं वो इसके मेंबर कंट्री हैं। ठीक है, चलिए अगर बात करते हैं पेरिस की, तो पेरिस में किसका हेडक्वार्टर है? पेरिस की अगर बात करते हैं तो पेरिस में हेडक्वार्टर है यूनेस्को का।
सिंगापुर की बात करते हैं तो एपेक का एपेक का हेडक्वार्टर है सिंगापुर में। और काठमांडू की अगर बात करेंगे तो सार्क का हेडक्वार्टर हो गया काठमांडू में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अमिताभ कांत समिति किससे संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, ट्रेनों को निजी क्षेत्रों में देने हेतु। मतलब ट्रेन को प्राइवेटाइजेशन, जो आप लोग सुने भी होंगे कि आजकल रेलवे को प्राइवेटाइज प्राइवेटाइजेशन किया जा रहा है, तो ये अमिताभ कांत समिति के ही सिफारिश पे ही किया जा रहा है, इनकी अनुशंसा पे किया जा रहा है। अगर बात करते हैं वित्तीय क्षेत्र में सुधार हेतु के लिए, तो इसके लिए भी एक आयोग समिति आई थी, जो समिति थी रघुराम राजन समिति, रघुराम राजन समिति। अगर बात करते हैं सातवें वेतन आयोग की, तो सातवें वेतन आयोग के लिए एक समिति आई थी जिसको बोला जाता है ए के माथुर समिति, ए के माथुर समिति। और बेरोजगारी के अनुमान हेतु के लिए भी एक समिति आई थी, वो समिति का नाम था दांतेवाला समिति, दांतेवाला समिति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सूर्य किरण सैन्य अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी भारत और नेपाल के बीच। और देखिए सूर्य किरण होता है किसके लिए? थल सेना करती है इसको। कौन करती है? थल सेना करती है। अगर हम भारत चीन की बात करते हैं तो भारत चीन के बीच भी एक होता है, वो है hand in hand, hand in hand सैन्य अभ्यास होता है भारत चीन के बीच। भारत जापान की बात करते हैं तो इनके बीच होता है धर्म गार्जियन। और अगर भारत रूस की बात करते हैं तो इनके बीच होता है इंद्र अभ्यास, इंद्र अभ्यास। मतलब कि सूर्य किरण आए तो भारत नेपाल हो गया, हैंड इन हैंड भारत चीन, भारत जापान के बीच धर्म गार्जियन, भारत रूस के बीच इंद्र अभ्यास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा question number fifteen. Question number fifteen है, भारत में कपास का उत्पादन का उत्पादन सबसे ज्यादा निम्नलिखित में से किस राज्यों में से होता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गुजरात। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो सबसे ज्यादा गन्ना और सबसे ज्यादा आलू, ये दोनों उत्तर प्रदेश में होता है। मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो जितने भी दलहन है वो सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में होते हैं, साथ ही साथ सोयाबीन जो होता है वो सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में होता है। अगर हम कर्नाटक की बात करते हैं तो कॉफ़ी, सूरजमुखी, ये सब कर्नाटक में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है इसका भारत में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा question number sixteen. Question number sixteen क्या है? पुरानी किताबों का कागज भूरा किस कारण से हो जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, सेलुलोज के ऑक्सीकरण से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, किस विटामिन को हार्मोन भी कहते हैं? इसका जो सही आंसर है वो है विटामिन डी। विटामिन डी को हम लोग हार्मोन भी कहते हैं। विटामिन डी हमें मिलता कहाँ से? सनलाइट से मिलता है। साथ ही साथ जो ह्यूमन यूरिन होता है, जो ह्यूमन यूरिन होता है या फिर जो मछलियों का लीवर होता है, फिश के लीवर में, ये दोनों में भी क्या होता है? विटामिन डी पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्न में से अधिकतम द्रव्यमान किसका होता है? इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, न्यूट्रॉन। देखिए क्यों न्यूट्रॉन का ज़्यादा होता है, क्योंकि अगर हम इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉन का कितना होता है? Zero point zero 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 five four nine A M U. Neutron की अगर बात करते हैं तो इसका होता है one point zero zero eight six seven A M U. Hydrogen nucleus की अगर बात करते हैं तो इसका होता है one point zero zero seven eight three M U और अगर प्रोटॉन की बात करते हैं तो one point zero zero seven two eight. तो इसमें जो सबसे ज़्यादा हुआ वो किसका होगा? न्यूट्रॉन का होगा one point zero zero eight six seven M U. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। अब तक प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन किए गए हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कि सिर्फ और सिर्फ एक बार संशोधन हुआ था, और वो भी कब हुआ था? बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ छिहत्तर में। और इसी में तीन शब्द जोड़े गए थे, वो तीन शब्द था समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता। और इसी प्रस्तावना को हम क्या बोलते हैं? संविधान की कुंजी भी बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, राजगृह में। देखिए चार बौद्ध संगति हुए थे या चार बौद्ध परिषद हुआ था। पहला कहाँ हुआ था? पहला राजगृह में हुआ था और उस समय राजा कौन थे? अजातशत्रु। दूसरा कहाँ हुआ था? दूसरा वैशाली में हुआ था और उस समय राजा कौन थे? कालाशोक। तीसरा कहाँ हुआ था? तीसरा पाटलिपुत्र में हुआ था और इसके किसके टाइम में? अशोक थे उस समय राजा। और अगर चौथे की बात करते हैं तो चौथा हुआ था कुंडलबन कश्मीर में और उस समय राजा कौन थे? कनिष्क। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा बौद्ध संगति है जो बिहार से बाहर हुआ था, तो यही जो चौथा बौद्ध संगति है कुंडलबन कश्मीर में, ये बिहार से बाहर हुआ था। इससे पहले राजगृह, वैशाली और पाटलिपुत्र तीनों बौद्ध संगति बिहार में हुए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। चरक किसके राजनीतिक गुरु थे? रा, राज चिकित्सक थे। तो चरक किसके राज चिकित्सक थे? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कनिष्क को। कनिष्क के राज चिकित्सक थे। और इन्हीं चरक को क्या बोला जाता है? चिकित्सा का जनक बोला जाता है, का जनक बोला जाता है। और इन्हें एक बुक भी लिखी है जो बहुत फेमस है, कभी-कभी एग्जाम में पूछा भी जाता है कि चरक संहिता बुक एक ग्रंथ है, इसकी रचना किसने की? तो ये चरक संहिता की रचना यही चरक ने किए थे जो कि कनिष्क के राज चिकित्सक थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा question number twenty two. Question number twenty two है, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कौन सी संधि के द्वारा समाप्त हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, सलवाई की संधि। और ये हुई कब थी? सत्रह सौ बेरासी में। क्यों प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ पचहत्तर से लेकर सत्रह सौ बेरासी में चला था और सत्रह सौ बेरासी में यही सलवाई की संधि के कारण प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध खत्म हो गया था। ये अब फिर आ जाइए सूरत की संधि। सूरत की संधि कब हुई थी? सूरत की संधि हुई थी सत्रह सौ पचहत्तर में। बसीन की संधि की अगर बात करते हैं तो ये हुआ था अठारह सौ दो में और अगर पुरंदर की संधि की बात करते हैं तो ये हुआ था सत्रह सौ छिहत्तर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री।
कुल्लू घाटी किसके बीच स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, धौलाधार और पीर पंजाल के बीच स्थित है। और ये कुल्ली कुल्लू घाटी को कहते क्या है? कुल्लू घाटी को पृथ्वी पर देवताओं की घाटी भी बोलते हैं। कभी कभी क्वेश्चन आता है कि देवताओं की घाटी किसे कहा जाता है, तो यही कुल्लू घाटी को कहा जाता है, ठीक है। और ये कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में, ब्यास नदी के सहारे ये विस्तृत है ये कुल्लू घाटी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 24। 24 कह रहा है सूची वन का सूची दो के साथ मिलान कीजिए और नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर दीजिए। अगर हम बात करते हैं पुलिकट झील की, तो पुलिकट झील इसमें किससे मैच करेगा? पुलिकट झील इसमें मेल मैच करेगा तमिलनाडु से। अगर बात करते हैं चिल्का झील, चिल्का झील उड़ीसा से। बुलर झील की अगर हम बात करते हैं तो बुलर झील मिलेगा कश्मीर से, और सांभर झील की अगर बात करते हैं तो ये मिलेगा राजस्थान से। अब देखिए बात करते हैं हम अगर पुलिकट झील की, तो पुलिकट झील जो है वो किस राज्य में है? देखिए ये दो राज्य में है। इसका चौरासी परसेंट जो भाग है वो आंध्र प्रदेश में है, चौरासी परसेंट इसका भाग आंध्र प्रदेश में है और सोलह परसेंट भाग इसका तमिलनाडु में है, ठीक है। अगर हम चिल्का झील की बात करते हैं तो चिल्का झील जो है वो उड़ीसा में है और ये सबसे बड़ा तटीय झील है भारत का। कभी कभी क्वेश्चन ऐसा आता है कि सबसे बड़ा तटीय झील भारत का कौन है, तो ये है, यही है चिल्का झील। अगर बुलर झील का, और ये देखिए यही चिल्का झील पे क्या बना है, यही चिल्का झील पे ही तुलबुल परियोजना बना हुआ है। कभी कभी ये भी क्वेश्चन आता है तुलबुल परियोजना किस पे बना हुआ है, तो वो चिल्का झील पर बना हुआ है। फिर बात करते हैं अगर बुलर झील का, तो बुलर झील है कश्मीर में और ये भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी का झील है, मीठे पानी का झील है। सॉरी ये जो पुली चिल्का झील है, चिल्का झील पे नहीं है तुलबुल परियोजना, तुलबुल परियोजना ये बुलर झील पे है। इसके बाद अगर करते हैं सांभर की, तो सांभर झील जो है वो कहाँ है? राजस्थान में है और ये सबसे अधिक खारे पानी का झील है। सांभर झील जो क्या है, सबसे अधिक खारे पानी का झील है। तो आइए इसको एक बार देख लेते हैं। चिल्का झील उड़ीसा में है और ये सबसे बड़ा तटीय झील है भारत का। बुलर झील की अगर बात करते हैं तो ये कश्मीर में है और ये भारत की सबसे बड़ी मीठी पानी का झील है और बुलर झील पे ही तुलबुल परियोजना है। अगर सांभर की बात करते हैं तो ये राजस्थान में है और सबसे अधिक खारे पानी की झील है। इसके अलावा एक दो क्वेश्चन और झील से पूछे जाते हैं, वो ये पूछा जाता है कि भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन है। तो अगर सबसे बड़ी कृत्रिम झील की बात बोला जाएगा तो वो क्या हो जाएगा? गोविंद बल्लभ पंत सागर। कौन? गोली गोविंद बल्लभ पंत सागर है जो भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है और ये किस नदी पर है? रिहंद नदी पर है। इसके साथ साथ ही एक और क्वेश्चन पूछा जाता है झील से रिलेटेड कि भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन है। तो अगर मीठे पानी की सबसे बड़ी झील एक और चीज पूछा जाएगा तो ये हो जाता है लोकटक झील। लोकटक झील है और ये लोकटक झील क्या है, कहाँ है? मणिपुर में है। और ये विश्व का एकमात्र तैरता हुआ पार्क जो है, वो तैरता हुआ पार्क का नाम है कैबुल लामजाओ। कैबुल लामजाओ जो तैरता हुआ पार्क है विश्व का एकलौता है, वो सिर्फ वो कहाँ है? यही इसी लोकटक झील मणिपुर में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 25।
25 कह रहा है कि रखो और निकालो निम्न में से किसकी नीति थी? तो ये जो सही आंसर होगा इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पूंजीवाद। अब देखिए रखो और निकालो ये किसकी नीति थी? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की नीति है। और इसमें देखिए होता क्या है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में कोई भी चीज का जो कीमत होता है वो सप्लाई और डिमांड के द्वारा होता है। सप्लाई और डिमांड पे मतलब निर्धारण जो होता है किसी भी चीज की कीमत का, वो पूर्ति और मांग पे डिपेंड करता है, ठीक है, उसी को पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 26। 26 कह रहा है कि जेबीसी का बाजार नियम किसे स्वीकार नहीं था? तो ये जो इसका आंसर सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, माल्थस। देखिए एक्चुअली ये और ये ये दोनों क्या थे, एक इकोनॉमिस्ट थे। ये इकोनॉमिस्ट जो थे जेबी से, ये फ्रांस के थे और इनका पूरा जो नाम था वो था जीन बैप्टिस्ट से, और इसीलिए इनको जेबी से बोला जाता है। ये फ्रांस के इकोनॉमिस्ट थे। अगर ये माल्थस की बात करें तो इनका पूरा नाम था थॉमस रॉबर्ट माल्थस और ये यूनाइटेड किंगडम के थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 27। 27 कह रहा है गुट निरपेक्ष राष्ट्रों का प्रथम सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बेलग्रेड में। ये जो गुट निरपेक्ष राष्ट्र है, मतलब कहने का मतलब क्या है, एनएम नॉन अलाइंड मूवमेंट, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1961 में ही हुआ था और इसी 1961 में बेलग्रेड में इसका पहला अधिवेशन हुआ था या प्रथम सम्मेलन हुआ था, ठीक है। इसकी जो अध्यक्षता ये किए थे बेलग्रेड में जो प्रथम सम्मेलन हुआ था, इसकी अध्यक्षता कौन किए थे? युगोस्लाविया के राष्ट्रपति किए थे। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन आता है कि पहला जो अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता कौन किए थे, तो युगोस्लाविया के राष्ट्रपति किए थे, जिनका नाम क्या था? Josip Broz Tito. Josip Broz Tito किए थे, ठीक है। बेलग्रेड है कहाँ में? सर्बिया में। और इस गुटनिरपेक्ष राष्ट्रों के प्रथम सम्मेलन में भारत के तरफ से प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो भारत के तरफ से अगर पूछा जाए कि प्रतिनिधित्व किया था तो उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है क्वेश्चन नंबर 28। केंद्रीय चर्म अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नहीं ऑप्शन नंबर सी, चेन्नई, ठीक है। और ये कब बना था? ये बना था 24 अप्रैल 1948 को, ठीक है। तो केंद्रीय चर्म अनुसंधान संस्थान कहाँ है? चेन्नई में है, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं पुणे की, तो पुणे में भी क्या क्या है? पुणे की अगर बात करते हैं तो पुणे में है क्या? भारतीय सिक्योरिटी प्रेस पुणे में है और भारतीय मौसम वेधशाला, ये दोनों का कहाँ स्थित है? पुणे में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 29। 29 क्वेश्चन कह रहा है निम्न नोबेल पुरस्कार विजेताओं में से किस विजेताओं को शांति का पुरस्कार नहीं मिला था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number B, sir Winston Churchill. इनको नोबेल पुरस्कार कब मिला था? विंस्टन चर्चिल को मिला था उन्नीस सौ तिरपन में, और इनको किस चीज के लिए मिला था? साहित्य के लिए मिला था।
अगर बोरोलॉग की बात करते हैं तो इनको 1970 में मिला है, विल्सन की बात करते हैं तो इनको उन्नीस सौ उन्नीस में मिला है, और पॉलिंग की बात करते हैं तो इनको उन्नीस सौ बासठ में मिला है। और इन तीनों को मतलब बोरलॉग, विल्सन और पॉलिंग, ये तीनों को किसके लिए मिला है? तीनों को शांति के लिए मिला है, लेकिन विंस्टन चर्चिल को साहित्य के लिए मिला है। इसलिए इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा option number B, sir Winston Churchill. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। पनामा शहर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1914 में। देखिए इसकी निर्माण जो पनामा शहर है इसका निर्माण स्टार्ट हो गया था अठारह सौ इक्यासी में ही, लेकिन 15 अगस्त 1914 को आवागमन के लिए ये पनामा शहर खोल दिया गया था। और ये पनामा शहर जोड़, कभी-कभी ये भी क्वेश्चन आता है कि पनामा शहर जोड़ता किसको है, तो पनामा शहर किसको जोड़ता है? पनामा सागर जोड़ता है अटलांटिक महासागर को किससे? प्रशांत महासागर से, ठीक है। और इसकी जो लंबाई है पनामा शहर की वो कितनी है? वो है 77.1 किलोमीटर। कभी-कभी मील में पूछ दिया जाता है तो इसको मील में बदलिएगा तो 48 मील के अप्रॉक्स होगा, ठीक है। चलिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि इसी तरह के वीडियो जो कि आपके लिए काफ़ी लाभदायक होंगे वो आपको मिलते रहें।